दोस्तों नमस्कार, Study Portal में आप सबका स्वागत है। दोस्तों सीटेट के लिए एक नया नोटिस आया है जो पब्लिक नोटिस है 14/12/2021, यानी आज ही ये नोटिस आया है और ये नोटिस है नॉर्मलाइजेशन को लेकर के। बहुत सारे एग्जाम में नॉर्मलाइजेशन होता है, तो अब सीटेट ने भी नॉर्मलाइजेशन करने का फैसला आपकी बार लिया है। इसके बारे में डिस्कस करेंगे। शुरू करने से पहले बता दूं कि eight double four seven four one zero one zero eight ये हमारा व्हाट्सएप और कॉलिंग नंबर है और हम ऑल ओवर इंडिया के अंदर नोट्स भेजते हैं कोरियर के माध्यम से। पूरे भारत में हमारे नोट्स जाते हैं कोरियर से, चाहे फिर वो बात एग्जाम केवीएस का हो, एनवीएस का एग्जाम हो, सीटेट का एग्जाम हो, डी ट्रिपल एस बी का एग्जाम हो, या फिर आपका यूजीसी नेट जैसे एग्जाम हो। हर टीचिंग एग्जाम के नोट्स हमारे कोरियर से पूरे इंडिया में जाते हैं, जिनको आप इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके मंगवा सकते हैं। पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से में है, सभी प्रकार की पीडीएफ आपको मिल जाएंगी। आप देख लेते हैं एक बार। अब देखिए, the 15 central teacher eligibility test, यानी जो 15वें नंबर का सीटेट एग्जाम होगा, will be conducted at computer based, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, सीबीटी टेस्ट होगा और ऑनलाइन होगा। और ये 16 दिसंबर से शुरू हो जाएगा और 13 जनवरी 2022 तक होगा। Multiple shift, shifts will be conducted in each date of examination, यानी बहुत सारी शिफ्ट में एग्जाम होगा। The board will use different sets of question paper, और बोर्ड जो है वो बहुत प्रकार के क्वेश्चन पेपर के सेट यूज करेगा हर शिफ्ट के अंदर। It is brought to the notice to of all stakeholders of this examination. इसलिए यह बताया जा रहा है कि diligent, diligent efforts have been made to ensure that the difficulty level of questions and coverage of syllabus remain comparable across each question paper set. ये कहते हैं कि हम बताना चाह रहे हैं कि हमारी तरफ से पूरी कोशिश की जाएगी कि हर शिफ्ट के अंदर पेपर जो है वो सिलेबस के अकॉर्डिंग हो और डिफिकल्टी लेवल जो है वो सभी पेपरों का लगभग एक जैसा सा बना रहे। फर्दर टू इंश्योर फेयरनेस, फिर भी और ज्यादा फेयरनेस बच्चों के लिए करने के लिए द बोर्ड में अडॉप्ट एक स्कोर नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस। बोर्ड जो है वो नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस अपनाएगा to put account of variations if any in the difficulty level of different set of question paper, अगर ऐसी कोई स्थिति बनती है तो। अब ये देखिए नॉर्मलाइजेशन रहेगा इसमें, और हर एग्जाम, बहुत सारे एग्जाम में पहले भी होता था, लेकिन सीटेट में पहली बार ऐसा हुआ है तो अब होगा। अब दिक्कत कहाँ होगी? दिक्कत वहां होगी जहां पर पेपर एवरेज है, उन बच्चों को इसमें परेशानी रहेगी। पहले भी हम नॉर्मलाइजेशन के फायदे और नुकसान देख चुके हैं, लेकिन अब इतना क्लियर है कि जहां पर पेपर थोड़ा टफ आएगा उन बच्चों को नॉर्मलाइजेशन के नंबर मिलेंगे, उनको फायदा होगा। और बहुत सारे बवाल होने वाले हैं इस चीज के ऊपर भी, कोर्ट वोर्ट भी शायद कोई चला जाए, बट हाँ अब तक तो ये है कि सीटेट ने नॉर्मलाइजेशन की पॉलिसी अपनाने का फैसला किया है और ऑब्वियसली होगा भी यही, क्योंकि जब एक से ज़्यादा कई दिनों तक और कई शिफ्टों में पेपर होता है तो ऐसा तो है नहीं कि जो पेपर आज हुआ वही कल वाले बच्चों को दे देंगे, फिर तो फायदा क्या हुआ। और अलग-अलग बच्चों को पेपर देंगे तो पेपर का ऊपर नीचे होना, सिलेबस से थोड़ा बहुत आगे पीछे होना या फिर डिफिकल्टी लेवल कम और ज़्यादा होना, ये बिल्कुल जायज़ है, क्योंकि किसी भी सिलेबस के अकॉर्डिंग कितने क्वेश्चन एक लेवल के बन सकते हैं यह नहीं पॉसिबल होगा। तो इसलिए अब नॉर्मलाइजेशन आप लोगों को झेलना पड़ेगा सीटेट की तरफ से भी। तो दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए। सभी प्रकार की पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और नोट्स ऑर्डर करने के लिए इस नंबर पर कॉल कर दीजिए। PRT, TGT, PGT, principal, vice principal, हर पोस्ट के लिए नोट्स अवेलेबल है। धन्यवाद, शुभकामनाएं।